इंदोर में ठेले वालों के खिलाफ नगर निगम द्वारा की जाने वाली कारवाई का कृष्ण मुरारी मोगे ने समर्थन क्या है मोगे का कहना है कि ठेले वालों ने कहीं जगह पर सबजी एवं फलमंडी ही लगा ली है जो उचित नहीं है इंदोर नगर निगम ठेले वालों के खिलाफ सथ हो गया है निगम ने ठेले वालों के खिलाफ घूम घूम कर सबजी और फल पूरूट बेशने के आदेश निकाले हैं नेगम ने एक ही स्तान पर खड़े रहकर ठेले पर सबजी बेशने वालों के खिला कारवाई की बात कई है। नेगम की इस कारवाई का कृष्ण मुरारी मोगे ने समर्थन किया है। उनका कहना है कि डिजास्टर मैनेजमेंट ग्रुप की बैठत में ठेले वालों को कॉलोनियों, महलों और गलियों में घुम कर फल सबजी आदी बेशने की अनुमती दी गई थी। लेकिन ठेले वालों ने कई जगर सबजी फल मंडी ही लगा ली जो उचित नहीं है। मोगे ने कहा कि अभी भी ठेले बंद नहीं किये जा रहे हैं। सिर्फ मुख्य मार्गों पर एक जगर एकत्रत होने बालों पर कारवाई की जाएगी। पर आतारों के अंदर खड़े कर अगना शिवो कर दिया। एक पास एक ठेले वर एक जगे पर मैंने देखा है। पचाश साथ सुतर खेले वाले लोग सबजी बेच रहे हैं। पर ना में ये कि साथ सुतर लोग सबजी बेच रहे हैं। तो आने वालों की फुल दी। पर खड़े रहने वाले हाथ ठेले वालों पर कारवाई की बात कर रहा है। इस कारवाई का भाजपा के वरिष्ट नेता कृष्ट मुरारी मोगे ने समर्थन किया है। पिरर रिपोर्ट कबरबार नियूज इंदौर। थाउंग सुद्से दिर खड़े हैं। पर tarव श्वेश्ट बाजा रहा हैं? लुए रहा हैं? झाल झाल